आलो दोस्तो मुस्तफाद एल्प हुश्चन में आपका स्वागत है तो दोस्तों आजको बहुत ही इंप्राटन थे इस तरह से कल की इंप्राइज ऑथ है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि में कौनसे question आपसे पूछे जा सकते हैं और लोगों को पूछे गए है क्योंकि बहुत दिनों पहले मैंने मेरी Instagram पे एक पोस्ट करी थी जिसमें मैंने पूछा था सबसे कि आपका इम्रीकेशन experience मुझसे share करी है जिसे मैं और लोगों की help कर सको तो बहुत साही लोगों ने उनका experience share किया और उसमें से मैंने कुछ 10 question निकाले है जो आपके साथ share करने वाला हूं ठीक है जो किसी को भी नहीं पूछे गए सिर्फ एक दो जिनको पूछे गए है और वो पूछे जाते भी नहीं है फिर भी ऐसा मुझे लगा कि आपके साथ share करने चाहिए तो आज वह भी question आपसे share करूंगा ठीक है दोस्तों तो गाइस अगर आपने कल की वीडियो यानि डॉक्यमेंटेशन की वीडियो आपने नहीं देखी है तो नीचे लिए उसकी लिंक रखिए जाके यह वीडियो फि आइक है कल की वीडियो में कि जिससे आप नर्वस भी नहीं होंगे और आपका जो हो इसली फिनिष हो जाएगा ठीक है दोस्तों के वीडियो और आज की दोनों वीडियो बहुत इंपोर्टन है बात करते है आज की वीडियो कि तो आपको यह पता होना चाहिए कोनसे question लोगों की बाते सून करके ऐसा होता है डिपॉर्ट कर देते हैं कुछ भी नहीं होता है वह बहुत ही अच्छे लोग होते हैं जो आपके साथ कुछ भी गलत नहीं गोने देंगे जब तक उनको ऐसा नहीं लगेगा कि आप एक फ्रॉड तरीके से केंड़ा में एंटर हुए त सब्सक्राइब तक आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होने वाला है तो बिंदास आपका में जाए कभी नर्वस मत हो क्यूंकि मैं मानता हूं वहां तक वो लोग एक या दो क्वेस्चन पुछते हैं उससे जड़ा क्वेस्चन भी नहीं पुछते हैं ठीके लास में बताता और गाइस एक चोटी सी रिक्वेस्ट है कभी तक आपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें बैल आइकान प्रेस कर दीजिए जिसे आपको हमाइडियो रेक्यूली मिलती रहें और ऐसे ही इंफॉर्मेटी वीडियो हम डेली संडे मंडे पोस्ट करते है और डेली बेस पर आपके साथ ऐसे लुबिक के पीपेर भी शेयर करते हैं जिससे आपको यह बता चले कि कॉंसे सीडिस के अभी रिजल्स आ रहे हैं ठीक है दोस्तों चले बिना देली करें वीडियो को फटाबट से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन कौन से क्वेस् पुछे गए है ओल्मोस्ट सेम ठीक है तो उसमें से मैंने कुछ 10 क्वेस्टन निकाले है और वह आपके साथ शेयर करने वाला हूं लास्ट के जो क्वेस्टन है वह ऐसे क्वेस्टन है जो बहुती रेर पुछे गए है बहुती रेर ठीक है फिर भी मुझे ऐसा लगा कि वह आप से पुछे ही जाएंगे ठीक है तो फर्स्ट है वाट काइंड और वक परमिट यू है याँ के आपके पास कौन सी वक परमिट है ठीक है अगर आप एसो डॉब्ली पी में आ रहे है तो आपके पास होगी स्पाउजल ओपन वक परमिट ठीक है तो आपको सिंबली उ उनको आंसर देना है वो कोई आपका एक्जामेनर नहीं है कि आपको फेल कर देगा या डिपॉर्ट कर देगा कुछ नहीं करने वाला है ठीक है आपको पता होना चाहिए आप किस बेजीज पर यहां पर आये हो ठीक है तो आपको पूछे का आपके पास कौन सी वक परमिट ह और अगर आप विजीटर पर आये हो तो वो विजीटर विजा और अगर आप आये हो वकपमिट यानि कि अपन वर्क पमिट तो आप उनको बोलो कि आई है वाइव इसने मुझे रिपलाए किया था उसने वाइफ लिखा था तो मैंने भी लिख दिया और मेरी भी यहां पर थी तो मैंने इसलिए वाइफ लिखाए बाकिंग आपको पूछ सकते है कि what is your husband doing here या what is your wife doing here ठीक है तो आपको उसका आंसर देना है season study permit और season work permit तो दोनों में से जो भी आपके wife और husband यहां पर करते हो वो आपको उनको बोलना है अगर study permit खतम हो चुके तो आप बोल दीजे work permit, PGWP ठीक है और अगर वो study permit पे है तो आप बोले study permit पे है राइट हो था second question, third question, in which college अगर study permit पे है तो आपको next question कर सकते है in which college तो आपको उनकी college का नाम पता होना चाहिए ठीक है तो वो नाम आप रट लेना, ओके वो जरूरी है guys, ठीक है तो third question है कौन सी college में आपके wife या husband पढ़ते है, तो उस college का नाम भी आपको आना चाहिए, उसका address भी आना चाहिए guys, पुछा नहीं है किसी को भी, मगर मैं आपको बताता हूं कि सायज address भी पूछ सकते है कि कौन सी street में है, कहां पर है, तो क्या बोलो गया, तो आपको सारा कुछ उनकी information होनी चाहिए, right, fourth question, in which course, ये भी important है, बहुत सारे लोगों को ये question पुछा गया है, कौन से college में है, और कौन सा course यहां पे उन्होंने लिया है, ठीक है, तो आपको husband और आपके wife ने जो भी course लिया है, वो course का नाम आपको पता होना चाहिए, और कितना साल का है, ठीक है, वो भी पता होना चाहिए, आपकी wife currently कौन से semester में है, वो भी आपको पता होना चाहिए, तो ये बात रट लेना, course semester और उस सब आप मैं जब बोला हो, कर लेना, एकदम रट के तयार होके जाना, ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारे चारी question, फिफ्थ question, who is your employer, ठीक है, तो guys ये question एक tricky question है, ठीक है, अगर आप SWP में आये हो, तो आपका कोई employer है ही नहीं, आपको किसी ने hire किया ही नहीं, आपके पास job है ही नहीं, तो आपको उनको बोलना है, I am on a spousal dependent open work permit, I have no employer, right, so I will be find a job now onward, okay, तो ऐसा आपको उनको बता देना है, कि हमारे पास job नहीं है, क्योंकि हम spousal open work permit पे आये है, हाँ land होते ही, work permit के साथ, हम मैं try करना start करूंगा, job लेने के लिए, ठीक है, तो ये एक tricky question है, आप ये question सुनके, आसे गवरा जाओगे, कि किसी कहां से आ गया, हमारे कोई employer है नहीं, तो बिंदास उनको बोलना है, ठीक है, तो ये fifth वाला question थोड़ा tricky था, और बहुत साई लोगों तो नहीं बोल सकता हूं, मगर काफी लोगों को ये पूछा गया है, इसलिए मैं आपके साथ share कर रहा हूं, ठीक है, sixth one, what is your future goal, तो आपको आपका future का goal उनको बताना है, ठीक है, दूसरी मेरे एक follower को ऐसा ये पूछा था guys, के what is your future goal, are you doing a job, or doing a business, ठीक है, तो आपको उसमें आप बोल दोग में field job करूंगा, okay, तो जैसे आपको अच्छा लगे, वो आप select कर लेना, okay, अब ये जो six questions थे, वो बहुत common थे, काभी लोगों को ये पूछे गए है, okay, तो अब मैं जो seventh बाला बता रहा हूं, वो कैसा है, कि पूछे जाता भी है, और नहीं भी जाता है, most commonly लिए नहीं पूछा जाता है, ठीक है, मैं आपके साथ share, इसलिए कर रहा हूं कि ये मुझे थोड़े नए लगे, unique लगी, मैंने कभी सुने नहीं थे, ऐसे question, इसलिए मैं आपके साथ share कर रहा हूं, okay, तो seventh one है, what is your current home address in Canada, तो आपका जो भी address है Canada का वो आपको दिखाना है, यानि कि wife के husband ने आपके लिए जो house लिया है, जो नया house लिया होगा Canada में rent पर, तो वो house का आपको address उनको बता देना है, तो address भी एक बार त्यान से रट के जाना, okay, पुछते नहीं है कोई, मैंने इत्ते साई लोगों से बात की, मगर एक इनसान ने मुझे ये वाला question बताया कि मुझे ये equation पुछा गया था, ठीक है, तो मगर ये equation पूछा जाता नहीं है, फिर भी risk यूँ लेना, बता देना, याद करके जाना, okay, 8th one, when you leave Canada, ये पुछते भी है और नहीं भी पुछते है, ठीक है, तो इसका answer है, जब मेरी work permit खतम होगी, तब में leave कर दूँगा, ठी क्योंकि आपको ये ऐसा ही मत बुलना कि work permit खतम होने के बाद में extension कर लूँगा, ये नहीं, ठीक है, आपको simply बुलना है कि आप जो मुझे work permit देने वाला हो, वो work permit जैसे ही खतम होगी, वैसे में canada leave कर दूँगा, कैस कोई आपको पूछने नहीं वाला, ठीक है, क्या आपन मुझे देने वाले हो, वो जब खतम होगी, तब मैं canada leave कर दूँगा, ऐसा मत बुलना कि extension लोगा, extension के बाद PR लोगा, नहीं मिले तो मैं canada छोड़ दूँगा, ये सब मत बुलना, ओके, अब है 9th one, ये बहुत कम सुने, बहुत कम सुने में आया है कि ऐसा कोई question पूछा ज मुझे आपके marriage genuine है कि नहीं वो check करने है, तो आपके wife किदर है, where is your wife? तो उसने बुला, she is outside of airport, तो उन्होंने आगे पुछा उनको के call her, यानि के video call करो, तो video call किया और उन्होंने बात सुनी, officer जो बैठ रहे थे, उन्होंने बात सुनी, तब उन्होंने work permit दिया था, ये ब तो 1000 लोगों में भी एक को भी नहीं पूछेंगे, ठीक है, मगर पता नहीं उन्होंने उसको ये question क्यों पूछा, यानि के ये ऐसा करने को क्यों बोला, मुझे नहीं पता है, ठीक है, ऐसे कभी आज तक कभी किसी को नहीं बोला है, मगर उनको बोला था, इसलिए मैं आपके सब्सक्राइब करेंगे, यानि कि आप कितने अमाउंट लाए हो यहां पर, यह question में पूछते कभी नहीं है, ठीक है, यह पूछाता एक इनसान को, मगर कभी आपको नहीं पूछेंगे, हाँ, जब आप screening अगेरा कुछ करना होता है, तब यह question आता है, कि कितने पैसे आप ल पूछने वाले हैं, ठीक है, मैंने ऐसे ही रख दिये, मुझे अच्छे लगे तो लग दिये, मगर जो पहले six question थे, बहुत ही common थे, वो पूछे ही जाते है, ठीक है, तो आप यह बात का ध्यान रखना, और रट के जाना, जो मैंने बोला है, कि आप रट के जाओ, वो रट क किया था, तो मैंने आपके साथ share कर दिया, अब guys, मैं मेरा experience आपके साथ share कर रहा हूँ, तो guys, जब मैं Vancouver airport पहुंचा था, तो immigration का time हुआ, मैंने एक लंबी सी line थी, तो हम लोग में और में डॉटर बेठे वहाँ पर, और वहाँ पर, दो तीन family और थे, जिसके पास kid थे, ठीक है, और उसके बाद कोई भी question हमें नहीं पूछा है, और guys, आपको एक काम ये करना है, हर जगा ऐसा नहीं होगा कि आपके पास आएंगे, passport ले लेंगे, आपको अलग line में बुला देंगे, मैंने काफी लोगों से बात की, तो उन्होंने ऐसा बुला कि नहीं, हमको ऐसा कुछ भी नहीं किया, मगर मेरे time ऐसा हुआ था, इसलिए मैं आपके साथ share करना हूँ, तो guys, जरूरी नहीं है कि आपका भी passport ले लेंगे, और अलग line में बुलाएंगे, ठीक है, तो उसके लिए एक अच्छी जी trick दिखाता हूँ आपको, तो आपको क्या करना है, कि आपके चाइल्ड को नीचे नहीं रखना है, ठीक है, उसको उठा लीजिए हाथ में, ठीक है, हाथ में जी उठा लोगे, तो officer आपको एक single question नहीं पुछेगा, ठीक है, पुछेगा तो शायद क्यों आए हो, पुछलेगा, आपकी wife क्या कर रही है, वो पुछलेगा, मगर deep में कोई question या ऐसा tricky question कोई भी नहीं पूछेगा, तो यह मेरी आपकी advice है, कि आप आपके child को लेके जा रहे हो, तो उसको उठा लीजे, नीचे मत रखे, और उठा के ही, उसको document जो मांगे वो दीजे, उसको ऐसा लगना चाहिए, कि आपको stress पढ़ रहा है, ठीक है, तो आपको कोई document भी नहीं मांगेंगे, और direct बोलेंगे, आपको आपकी work permit दे दे देंगे, और बोलेंगे, you may go now, all the best, okay, तो हम बात करते थे, मेरी, तो वो officer आए, उन्होंने मेरा passport ले लिया, और हमको एक अलग line बुलाया, मेरे आगे एक family था, उससे भी कोई भी question नहीं पूछा, direct, जैसे नाम बोला, जैसे मेरा सरने में मनसूरी, तो मेरे बोला है, Mr. Mansoori, तो मैं गया माँ पे, ठीक है, और उन्होंने direct मेरा passport और work permit दोनों के मेरी और डॉटर की, जो permit आती है, वो passport में रखके, passport मुझे दे दिया, और बोल दिया, all the best, ठीक है, तो मेरे से एक single question भी, इसमें पे नहीं पूछा है, तो जिसके पास child है, तो उनको उठा लेना है, वो मेरी advice है, आपसे trick है, use करिए, definitely आपको फाइदा होगा, ठीक है दोस्तों, तो यह थी आज की वीडियो, अच्छी लगे, content अच्छा लगे, effort अच्छा लगे, तो like और share, चलूर करके जाना, ठीक है, चलि मिलते हैं नेक्स वीडियो में, ऐसे ही नहीं, most important information के साथ, तब तक के लिए, bye bye